Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan Classes. मेरा नाम रचना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को U P P G T art दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, इनमें से विनोद बिहारी मुखर्जी द्वारा निर्मित सर्वाधिक भित्ति चित्र किस विश्वविद्यालय में है? ऑप्शन ए है महाराजा सयाजीराव विश्वविद्यालय बड़ौदा, ऑप्शन बी है इलाहाबाद विश्वविद्यालय इलाहाबाद, ऑप्शन सी है काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी, ऑप्शन डी है विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन में सर्वाधिक भित्ति चित्र विनोद बिहारी मुखर्जी के द्वारा निर्मित है। ठीक है, विनोद बिहारी मुखर्जी का टाइम पीरियड उन्नीस सौ चार से उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी है। इनका जन्म बंगाल के बहरा नामक स्थान में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन वॉश चित्रकार नहीं है? ऑप्शन ए है बद्रीनाथ आर्य, ऑप्शन बी है नलिनी कुमार मिश्र, ऑप्शन सी है अब्दुल रहमान चुगताई, ऑप्शन डी है दिलीप दास गुप्ता। तो इनमें से वॉश चित्रकार नहीं है दिलीप दास गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लियोनार्डो दा विंची क्या थे? ऑप्शन ए है चित्रकार, वास्तुकार, प्रिंट मेकर, ऑप्शन बी है चित्रकार, मूर्तिकार, डॉक्टर, ऑप्शन सी है अभियंता, वास्तुकार, मूर्तिकार, चित्रकार एवं ड्राफ्ट्समैन, ऑप्शन डी है चित्रकार, प्रिंट मेकर, कारपेंटर। तो लियोनार्डो दा विंची थे अभियंता, वास्तुकार, मूर्तिकार, चित्रकार एवं ड्राफ्ट्समैन। लियोनार्डो दा विंची का जन्म पंद्रह अप्रैल चौदह सौ बावन ईस्वी में फ्लोरेंस के विंची नगर में हुआ था। इन्हीं के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में पंद्रह अप्रैल को विश्व कला दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और ये हाई रिनेसा का सर्वश्रेष्ठ कलाकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोणार्क सूर्य मंदिर किसने बनवाया? ऑप्शन ए है राष्ट्रकूट, ऑप्शन बी है देवराय द्वितीय, ऑप्शन सी है चंदेल, ऑप्शन डी है नरसिम्हा देव प्रथम। कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया है? नरसिम्हदेव प्रथम ने। ठीक है, कोणार्क का सूर्य मंदिर तेरहवीं शती ईस्वी में बनी थी और ये सूर्य मंदिर कोणार्क उड़ीसा में स्थित है। कोणार्क का शाब्दिक अर्थ सूर्य का कोना होता है। ठीक है, मंदिर का निर्माण काले ग्रेनाइट पत्थर से हुआ है, इसलिए इसे ब्लैक पैगोडा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मथुरा, वाराणसी और पटना डैश काल के महान केंद्रों में से रहे। ऑप्शन ए है राष्ट्रकूट, ऑप्शन बी है वकाटक, ऑप्शन सी है पल्लव, ऑप्शन डी है गुप्त। तो मथुरा, वाराणसी और पटना गुप्त काल के महान केंद्रों में से रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा कि कला एक सहज ज्ञान है? ऑप्शन ए है Leonardo da Vinci, option B है आदि शंकराचार्य, ऑप्शन सी है बेनेडेट्टो क्रोचे, ऑप्शन डी है स्वामी राम तीर्थ। कला एक सहज ज्ञान है किसने कहा है? बेनेडेट्टो क्रोचे ने कहा है। ठीक है, इनका जन्म अठारह सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था और ये इटली का आत्मवादी दार्शनिक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ी चित्रकला का निर्माण क्षेत्र है। ऑप्शन ए है राजस्थान, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है जम्मू एवं कश्मीर, ऑप्शन डी है हिमाचल प्रदेश। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। पहाड़ी चित्रकला का निर्माण क्षेत्र है हिमाचल प्रदेश। पहाड़ी चित्रकला का टाइम पीरियड सत्रह से उन्नीसवीं सदी ईस्वी है। इसे हिमाचल चित्रशैली भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मदन लाल नागर के चित्रों का विषय था। ऑप्शन ए है लखनऊ, ऑप्शन बी है मुंबई, ऑप्शन सी है लाहौर, ऑप्शन डी है कोलकाता। मदन लाल नागर के चित्रों का विषय था लखनऊ। ठीक है, मदन लाल नागर का टाइम पीरियड उन्नीस सौ तेईस से उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी है। इनका जन्म लखनऊ में हुआ था। लखनऊ शहर के विभिन्न दृश्यों का अंकन करने के कारण इन्हें क्या कहा जाता है? सिटी स्केप पेंटर भी कहा जाता है। ऐसे क्वेश्चन आता है ना कि सिटी स्केप पेंटर किस कलाकार को कहा जाता है, तो मदन लाल नागर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से पेवड़ी होता है। ऑप्शन ए है पीला रंग, ऑप्शन बी है नारंगी रंग, ऑप्शन सी है खड़िया सफेद रंग, ऑप्शन डी है काला रंग। इनमें से पेवड़ी होता है पीला रंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी शैली के चित्रण की तकनीक थी। ऑप्शन ए है टेम्परा, ऑप्शन बी है फ्रेस्को, ऑप्शन सी है एक्रेलिक रंग, ऑप्शन डी है जल रंग। तो कंपनी शैली के चित्रण की तकनीक थी जल रंग थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑन मोनार्की ग्रंथ किसका है? ऑप्शन ए है दांते, ऑप्शन बी है प्लेटो, ऑप्शन सी है हीगेल, ऑप्शन डी है कांट। ऑन मोनार्की ग्रंथ दांते का है, ठीक है ठीक है। और दांते का जन्म बारह सौ पैंसठ ईस्वी में इटली के फ्लोरेंस में हुआ था और ये इटली के महान कवि कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अति यथार्थवाद का प्रथम घोषणा पत्र किसने प्रकाशित किया? ऑप्शन ए है सल्वाडोर डॉली, ऑप्शन बी है आंद्रे ब्रेतो, ऑप्शन सी है मैक्स एंसर्ट, ऑप्शन डी है होनमैरो। अति यथार्थवाद या इसी को सीरियलिज्म भी कहते हैं, इसका प्रथम घोषणा पत्र आंद्रे ब्रेतो ने प्रकाशित किया था। ठीक है, किसने प्रकाशित किया था? आंद्रे ब्रेतो ने। और कब किया था? तो अति यथार्थवाद का घोषणा पत्र उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में कवि आंद्रे ब्रेतो या आंद्रे ब्रेटन भी कहते हैं इनको, इन्होंने प्रकाशित किया था। आंद्रे ब्रेटन को अति यथार्थवाद का पोप भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कंपनी शैली का चित्रकार नहीं है। ऑप्शन ए है बिशन दास, ऑप्शन बी है सेवक राम, ऑप्शन सी है शिवलाल, ऑप्शन डी है जय राम दास। तो इनमें से कंपनी शैली के चित्रकार नहीं है बिशन दास। बिशन दास मुगलकालीन चित्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की चित्रकला और भारत की मूर्तिकला पुस्तकों के लेखक कौन हैं? ऑप्शन ए है भारतेंदु हरिश्चंद्र, ऑप्शन बी है जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन सी है राय कृष्णदास, ऑप्शन डी है शमशेर बहादुर सिंह। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा राय कृष्णदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिव को समर्पित कंदरिया महादेव का मंदिर का निर्माण किस राजवंश के समय की की गई थी? ऑप्शन ए है चोल, ऑप्शन बी है चंदेल, ऑप्शन सी है शुंग, ऑप्शन डी है पल्लव।
तो शिव को समर्पित कंदरिया महादेव का मंदिर का निर्माण चंदेल राजवंश के समय की गई थी। ठीक है, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है ये मंदिर शिव को समर्पित है। ठीक है, महादेव से नाम से ही स्पष्ट है कि ये मंदिर शिव को समर्पित है। इस मंदिर का निर्माण एक हजार पैंसठ ईस्वी यानी कि ग्यारहवीं शती ईस्वी में गंडदेव के पुत्र विद्याधर ने निर्मित करवाया था और यह मंदिर नागर नागर शैली में निर्मित है। ठीक है, और खजुराहो शैली की सर्वोत्तम रचना है। यह मंदिर लगभग एक सौ सत्रह फीट ऊंचा तथा छियासठ फीट चौड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणबीर सिंह बिष्ट की चित्र श्रृंखला थी। ऑप्शन ए है मधुशाला, ऑप्शन बी है उमर खय्याम, ऑप्शन सी है बिचुका, ऑप्शन डी है अनवांटेड। तो रणबीर सिंह बिष्ट की चित्र श्रृंखला थी अनवांटेड। रणवीर सिंह बिष्ट का टाइम पीरियड उन्नीस सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी है। इनका जन्म उत्तराखंड के गढ़वाल जिले के लैंसडाउन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मास्टर ऑफ the mountains नाम से कौन जाना जाता है? ऑप्शन ए है इवान एवाजोवस्की, ऑप्शन बी है निकोलस रोरिक, ऑप्शन सी है मार्क सेगाल, ऑप्शन डी है Levon Bakst. Master of the mountains नाम से निकोलस रोरिक को जाना जाता है। ठीक है, निकोलस रोरिक का टाइम पीरियड अठारह सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी है। इनका जन्म रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में हुआ था। इन्हें रंगों का जादूगर या कला का जादूगर भी कहा जाता है और इन्हें हिमालय की आत्मा का चित्रकार भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मुगल काल में चित्रशाला को किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन ए है कक्षा, ऑप्शन बी है रंगमहल, ऑप्शन सी है कुतुब खाना, ऑप्शन डी है अभ्यास कक्ष। इसे तो मुगल काल में चित्रशाला को कारखाना के नाम से जाना जाता था, पर यहाँ पर ऑप्शन सी कुतुब खाना सही हो जाएगा। आयोग ने कुतुब खाना ही इसका आंसर माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कला की नीलामी की ऑनलाइन संस्था सैफरन आर्ट कौन संचालित करता है? ऑप्शन ए है मीनल वजीरानी, ऑप्शन बी है सतीश गुजराल, ऑप्शन सी है नंदिता दास, ऑप्शन डी है सुबोध गुप्ता।
तो कला की नीलामी की ऑनलाइन संस्था सैफरन आर्ट मीनल वजीरानी संचालित करती हैं। ये सैफरन आर्ट की को फाउंडर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानुभूति की अवधारणा को किसने प्रस्तुत किया? ऑप्शन ए है थॉमस लॉरेंस, ऑप्शन बी है टेमी हिक्स, ऑप्शन सी है थियोडोर लिप्स, ऑप्शन डी है ईस्थर लिंकन। समानुभूति की अवधारणा को थियोडोर लिप्स ने प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्तामीरा के गुफा चित्रों को किस माध्यम से बनाया गया है? ऑप्शन ए है प्राकृतिक रंग, ऑप्शन बी है जानवरों की चर्बी के मिश्रण से, ऑप्शन सी है कोयला, ऑप्शन डी है इन सभी का प्रयोग हुआ है। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा इन सभी का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विनोद भारद्वाज की पुस्तक है। ऑप्शन ए है बृहद आधुनिक कला कोश, ऑप्शन बी है भारतीय चित्रकला, ऑप्शन सी है कला विमर्श, ऑप्शन डी है मोनालिसा हंस रही थी। तो इनमें से विनोद भारद्वाज की पुस्तक है बृहद आधुनिक कला कोश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिल्पी चक्र समूह के संस्थापक थे। ऑप्शन ए है सतीश गुजराल, ऑप्शन बी है N S Bendre, option C है के के हैबर, ऑप्शन डी है बी सी सान्याल। तो दिल्ली शिल्पी चक्र समूह के संस्थापक थे बी सी सान्याल। इनका पूरा नाम भावेश चंद्र सान्याल है। इनका टाइम पीरियड उन्नीस सौ दो से दो हज़ार तीन ईस्वी है। इनका जन्म असम के डिब्रूगढ़ में हुआ था। बी सी सान्याल को कला सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन कला समीक्षक नहीं है? ऑप्शन ए है केशव मलिक, ऑप्शन बी है प्रयाग शुक्ल, ऑप्शन सी है ज्योतिष जोशी, ऑप्शन डी है वीरेश्वर सेन। तो इनमें से कला समीक्षक नहीं है वीरेश्वर सेन। वीरेश्वर सेन जो है भारत के एक प्रसिद्ध चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Virgin of the Rocks चित्र संग्रहित है। ऑप्शन ए है the Louvre museum, option B है वेटिकन म्यूजियम, ऑप्शन सी है ब्रिटिश म्यूजियम, ऑप्शन डी है विक्टोरिया एंड अल्बर्ट म्यूजियम।
The Virgin of the Rocks चित्र the Louvre museum में संग्रहित है। ठीक है, और वर्जिन ऑफ the rocks जिसे हिंदी में शैलखंडों की कुमारी भी कहते हैं, ये लियोनार्डो दा विंची का प्रथम उत्कृष्ट चित्र है और ये चित्र चौदह सौ तिरासी से चौदह सौ छियासी ईस्वी में बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the thinker मूर्ति किस कलाकार ने बनाई है? ऑप्शन ए है रोसो, ऑप्शन बी है देगास, ऑप्शन सी है डेविड स्मिथ, ऑप्शन डी है ऑगस्ट रोंदा। तो the thinker मूर्ति के कलाकार हैं ऑगस्ट रोंदा या ऑगस्ट रोडिन भी इनको कहते हैं। ठीक है, इन्होंने बनाया है। अगस्त रोंदा का टाइम पीरियड अठारह सौ चालीस से उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी है। इनका जन्म पेरिस फ्रांस में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीनस का जन्म नामक चित्र किसने बनाया है? ऑप्शन ए है Leonardo da Vinci, option B है कूर्बे, ऑप्शन सी है बोतिचेली, ऑप्शन डी है एल ग्रेको। वीनस का जन्म नामक चित्र बोत्तिचेली ने बनाया है। इनका पूरा नाम सांद्रो बोत्तिचेली है। इनका टाइम पीरियड चौदह सौ पैंतालीस से पंद्रह सौ दस ईस्वी है। सांद्रो बोत्तिचेली का जन्म इटली में हुआ था। ये इटली के अर्ली रेनेसां के कलाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पुस्तक क्रिटिक ऑफ जजमेंट का लेखक कौन है? ऑप्शन ए है फ्रेडरिक हिगेल, ऑप्शन बी है इमैनुअल कांट, ऑप्शन सी है आर्किबॉल्ड एलिसन, ऑप्शन डी है David Hume. Critique of judgement के लेखक हैं इमैनुअल कांट। ये क्या थे? तो जर्मन दार्शनिक थे इमैनुअल कांट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन समीक्षावाद कला समूह से जुड़ा है? ऑप्शन ए है राम कुमार, ऑप्शन बी है M F Husain, option C है कृष्णा रेड्डी, ऑप्शन डी है रामचंद्र शुक्ल। यहाँ राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल समीक्षावाद कला समूह से जुड़े हैं। प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल का टाइम पीरियड उन्नीस सौ पच्चीस से दो हज़ार सोलह ईस्वी है। इनका जन्म यूपी के बस्ती जिले में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रुप अठारह सौ नब्बे नामक संगठन किसने बनाया? ऑप्शन ए है पी शिवबालन, ऑप्शन बी है जे स्वामीनाथन, ऑप्शन सी है के जी सुब्रमण्यम, ऑप्शन डी है ए रामचंद्रन।
तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जे स्वामीनाथन। ग्रुप अठारह सौ नब्बे की स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में नई दिल्ली में हुई थी। जगदीश स्वामीनाथन ने इस ग्रुप का मैनिफेस्टो या घोषणा पत्र तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केशव दास लिखित कवि प्रिया प्रणय कथा किस शैली में चित्रित है? ऑप्शन ए है कोटा शैली, ऑप्शन बी है बूंदी शैली, ऑप्शन सी है गुलेर शैली, ऑप्शन डी है कांगड़ा शैली। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा कांगड़ा शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौंदर्य की देवी वीनस का यूनानी रूप है। ऑप्शन ए है डायना, ऑप्शन बी है मर्क्यूरी, ऑप्शन सी है हेरा, ऑप्शन डी है एफ्रोडाइटी। सौंदर्य की देवी वीनस का यूनानी रूप है एफ्रोडाइटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघ गुफाओं का पुराना नाम क्या है? ऑप्शन ए है रूपायन, ऑप्शन बी है विरूप, ऑप्शन सी है कलायन, ऑप्शन डी है शांभव। बाघ गुफाओं का पुराना नाम है कलायन या कल्याण भी बोलते हैं, ठीक है। बाघ गुफा मध्य प्रदेश के धार जिले में नर्मदा की सहायक नदी बागनी नदी के तट पर स्थित है। इसकी खोज सन अठारह सौ अठारह ईस्वी में अलेक्जेंडर डेंजरफील्ड ने की थी और बाघ गुफा बौद्ध धर्म से संबंधित गुफा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयदेव द्वारा रचित गीत गोविंद से मुख्यतः किसके चित्रकार प्रेरित रहे? ऑप्शन ए है बंगाल शैली, ऑप्शन बी है कांगड़ा शैली, ऑप्शन सी है कंपनी शैली, ऑप्शन डी है पटना शैली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कांगड़ा शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन बॉम्बे प्रगतिशील कलाकार के चित्रकार हैं? ऑप्शन ए है प्राणनाथ मांगो, ऑप्शन बी है के एस कुलकर्णी, ऑप्शन सी है एच ए गाडे, ऑप्शन डी है कंवल कृष्ण। तो इनमें से बॉम्बे प्रगतिशील कलाकार के चित्रकार हैं एच ए गाडे। इनका पूरा नाम हरि अंबादास गाडे है। हरि अंबादास गाडे का टाइम पीरियड उन्नीस सौ सत्रह से दो हज़ार एक ईस्वी है। इनका जन्म अमरावती आंध्र प्रदेश में हुआ था, ठीक है। और यह पैक ग्रुप के कोषाध्यक्ष यानी कि कैशियर थे। एच ए गाडे क्या है? आकृति मूलक कलाकार हैं, ठीक है। ये आकृति मूलक कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी चित्र का मूल स्रोत है। ऑप्शन ए है प्रागैतिहासिक, ऑप्शन बी है अजंता शैली, ऑप्शन सी है अभ्रंश शैली, ऑप्शन डी है बंगाल शैली। राजस्थानी चित्र का मूल स्रोत है अभ्रंश शैली।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिहर लाल मेड़ किस क्षेत्र से संबंधित हैं? ऑप्शन ए है कविता, ऑप्शन बी है रंगमंच, ऑप्शन सी है वॉश चित्रण, ऑप्शन डी है मूर्तिकला। हरिहर लाल मेड़ वॉश चित्रण से संबंधित कलाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रसूत्र के अध्याय में छह वृद्धि का वर्णन किया गया है। ऑप्शन ए है पांचवा, ऑप्शन बी है छठवां, ऑप्शन सी है चौथा, ऑप्शन डी है आठवां। तो चित्रसूत्र के पांचवें अध्याय में छह वृद्धि का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंड्रो बोत्तिचेली किस देश से संबंधित है? ऑप्शन ए है यूक्रेन, ऑप्शन बी है इटली, ऑप्शन सी है नीदरलैंड, ऑप्शन डी है स्पेन। तो सांद्रो बोत्तिचेली इटली देश से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विरेचन का सिद्धांत किस दार्शनिक से संबंधित है? ऑप्शन ए है सुकरात, ऑप्शन बी है बेनेडेट्टो क्रोचे, ऑप्शन सी है सिगमंड फ्रॉयड, ऑप्शन डी है अरस्तु। देखिए, विरेचन का सिद्धांत या इसे इंग्लिश में कैथार्सिस भी बोलते हैं, यह सिद्धांत के दार्शनिक है अरस्तु। इन अरस्तु ने विरेचन का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। इस क्लास में U P P G T art दो हज़ार इक्कीस के चालीस क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.